Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम भरत और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं boult की तरफ से newly launched Boult Z40 Ultra की। और इससे पिछला जो मॉडल था boult का Z40, उसने वन मिलियन से भी ज़्यादा जो है सेल्स अचीव की थी और अब जो है नया मॉडल आ चुका है boult की तरफ से, Boult Z40 ultra wireless earbuds. तो चलिए इनको रिव्यू करते हैं। इसका जो प्रोडक्ट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहां से जाकर के आप परचेज़ कर सकते हैं। और प्राइसिंग क्या रहने वाली है उसके लिए आपको वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर से देखना है ताकि आपको इसके फीचर्स और प्राइसिंग के बारे में पूरा आइडिया लग जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
So friends, Boult Z40 Ultra कुछ इस तरह की बॉक्स पैकिंग में हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्ट्रा हाई battery life हमें इन earbuds में देखने को मिलती है। साथ में ही ANC mode on करने का, ऑफ करने का ऑप्शन आपको यहाँ मिलता है। तो ANC यहाँ पर दिया गया है इन earbuds के अंदर। इसके अलावा डुअल डिवाइस पेयरिंग का भी ऑप्शन आपको इसमें दे दिया गया है, तो यानी कि लैपटॉप और मोबाइल एक साथ आप दोनों को कनेक्ट कर पाएंगे। तो वो भी एक बहुत ही बढ़िया फीचर यहाँ पर आपको दे दिया गया है। मेड इन इंडिया की यहाँ पर आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की तरफ अल्ट्रा लो लेटेंसी मोड हमें मिल जाता है, तो gaming में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी यहाँ पर 5.3 दी गई है, तो ब्लूटूथ भी आप जो है फास्ट कनेक्टिविटी कर पाएंगे। टच कंट्रोल्स मिलते हैं आपको earbuds पे, ANC mode आपको मिल जाता है और साथ में ही वॉइस असिस्टेंट भी मिलता है। वन ईयर की वारंटी साथ में आपको कंपनी की तरफ से मिलती है। और ये जो है fastest growing wearable brand in India बन चुका है, तो यहाँ पर जो है ट्रस्ट भी मिलता है आपको कंपनी की तरफ से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दो करोड़ से भी ज़्यादा हैप्पी कस्टमर्स boult जो है दे चुका है अब तक, और हर पाँच सेकंड में एक प्रोडक्ट इनका बिक जाता है और पंद्रह लाख से भी ज़्यादा रेटिंग इन्हें मिली हुई है ऑनलाइन एप्लीकेशंस पे। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। सो फ्रेंड्स, बॉक्स के अंदर जो है हमें कुछ इस तरह के लुक में जो है केस दिखाई देता है। काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। नीचे की तरफ अगर देखें तो यहाँ पर टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर सामने की तरफ boult की जो है बहुत ही प्रीमियम सी ब्रांडिंग देखने को मिलती है। सिल्वर लाइनिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ जो है ग्लॉसी पैनल है और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर मैट फिनिश में दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा देता है लुक इसको। और यहाँ पर जो है मैं आपको एक बार इसको ओपन करके दिखाता हूँ। तो ओपन करने के बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट भी दिख जाती है, तो चार्ज कितने हैं ये वो भी आपको यहाँ से पता चल जाता है। और लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा जो है प्रीमियम डिज़ाइन यहाँ पर देखने को मिलता है, मुझे काफ़ी पसंद आए हैं। और इसका जो है यहाँ से फ्लैट एजेस मिलते हैं, तो आप इस तरफ देख सकते हैं एकदम फ्लैट एजेस में दिखता है ये ईयरबड साइड से।
और ऊपर से आप केस भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लुक में यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और ये जो है इजीली गिरते नहीं है, ये चीज़ भी मेरे को बहुत ही बढ़िया लगी। केस ऐसे हिलाने पर जो है बंद नहीं हो रहा है, यहाँ पर केस में से जो है earbuds निकल नहीं रहे हैं, ये भी एक चीज़ बहुत ही अच्छी लगी मुझे। यहाँ पर मैं आपको इन दोनों को निकाल के दिखा देता हूँ कि किस तरह की जो है आपको स्टेम शेप में यहाँ पर डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो कुछ इस तरह का जो है डिज़ाइन यहाँ पर देखने को मिलता है। मैं आपको क्लोज़अप में दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इस तरह का जो है डिज़ाइन यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। ये पेयरिंग मोड में आ चुका है, यहाँ पर रेड लाइट ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब ये पेयरिंग मोड में है। तो जैसे ही आप अपने फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन करेंगे आपको ये शो हो जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा ईजी है इनको कनेक्ट करना, जैसे ही boult लिखा हुआ आएगा आप इजीली इनको पेयर कर सकते हैं। तो ऑन करते ही पेयरिंग मोड में ये चले जाते हैं और एक बार आपने पेयर कर लिए फिर ये ऑटोमेटिक पेयर होना स्टार्ट हो जाते हैं। जिस भी फ़ोन से आप एक बार कनेक्ट कर लेंगे हर बार ये ऑटोमेटिक पेयर हो जाते हैं। तो डिज़ाइन और प्रीमियम क्वालिटी जो है मुझे सच में बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है इनकी। तो उस मामले में मैं इनको टेन ऑन टेन देना चाहूँगा, मुझे बहुत ही बढ़िया लगी boult की क्वालिटी। इसके अलावा आपको एक फास्ट चार्जिंग केबल मिलती है बॉक्स के अंदर। इसके अलावा एक्स्ट्रा ईयर टिप्स भी मिलते हैं आपको बॉक्स में ही। यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन कलर ऑप्शंस में जो है इन earbuds को लॉन्च किया गया है। पहला है रबर फिनिश में, यहाँ पर जो है Beige कलर दिया गया है। इसके अलावा Metallic ब्रश्ड फिनिश में दिया गया है और तीसरा जो है वो ब्लैक कलर में यहाँ पर दिया गया है। तो तीनों ही काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। आपको कौन सा अच्छा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि जैसे ही आप इन earbuds को निकालेंगे तो यहाँ पर ANC मोड जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है, लेकिन अगर आप इसको ऑन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जो राइट ईयरबड है उसको थोड़ी देर के लिए प्रेस करना होगा। लॉन्ग प्रेस करेंगे तो वहाँ पर ANC मोड ऑन हो जाएगा और जब भी आप कोई कॉल वगैरह लेंगे तो एकदम साफ आवाज़ आपको सुनाई देगी। तो यहाँ पर बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करता है ANC मोड, लेकिन ज़्यादा जो है आपको साफ आवाज़ सुनाई देगी। तो उस चीज़ के लिए आप ANC मोड को ऑन कर सकते हैं। और लास्ट में हमें जो है Z40 Ultra की जो है एक मैनुअल देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से आपको इनको यूज़ करना है, क्या-क्या फीचर्स आपको इसके अंदर मिलते हैं, सब चीज़ें आपको यहाँ पर बताई गई है। तो इसको भी ज़रूर से आप एक बार चेकआउट कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, टच कंट्रोल की बात कर लेते हैं कि किस तरह से जो है आपको इनको टच कंट्रोल्स को यूज़ करना है। तो लेफ़्ट साइड में अगर आप सिंगल टैप करेंगे तो यहाँ पर जो है म्यूज़िक ऑफ हो जाएगा। फिर से टैप करेंगे तो म्यूज़िक जो है स्टार्ट हो जाएगा। यही सेम चीज़ आप राइट साइड में करेंगे तो भी सेम चीज़ अप्लाई हो जाएगी। म्यूज़िक को प्ले और पॉज करने के लिए सिंगल टैप से आप ये कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आप डबल टैप करेंगे तो नेक्स्ट ट्रैक जो है वो लग जाएगा। तो यहाँ पर जो है ट्रैक जो है चेंज हो जाएगा या फिर ट्रैक स्टार्टिंग से प्ले हो जाएगा, वो ऐप के सपोर्ट पे डिपेंड करता है। तो इसी तरह से आप जो है प्रीवियस ट्रैक पे भी जा सकते हैं। अगर आप लेफ़्ट साइड में टैप करेंगे तो वो प्रीवियस ट्रैक पे चला जाएगा और अगर आगे वाले पे टैप करेंगे तो वो नेक्स्ट ट्रैक पे चला जाएगा, स्विच हो जाएगा। तो डबल टैप से आप जो है आगे और पीछे ट्रैक्स को जो है चेंज कर पाएंगे। तीन बार टैप करेंगे लेफ़्ट साइड में तो यहाँ पर जो है वॉल्यूम डिक्रीज़ हो जाएगी, जैसे कि मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर वॉल्यूम डिक्रीज़ हो गई है। तीन बार राइट में टैप करेंगे तो वॉल्यूम जो है इंक्रीज़ हो जाएगी। तो इस तरह से जो है ये फंक्शंस आपके काम करते हैं। वॉइस असिस्टेंट को भी आप ऑन कर सकते हैं। तो दो सेकंड के लिए जो है आप लेफ़्ट की तरफ को इसको प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर जो है वॉइस असिस्टेंट ऑन हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर कॉल उठाने के लिए जो है आपको टैप करने के लिए ज़रूरत है बस सिंगल, और उससे जो है वो ऑन या ऑफ हो जाएगा आपका कॉल, और रिजेक्ट भी आप जो है उसी से कर सकते हैं। और गेम मोड में जाने के लिए आपको जो है लेफ़्ट साइड में चार बार टैप करना है, एक दो तीन चार। तो चार बार अगर आप टैप करेंगे तो आपको जो है पता चल जाएगा कि ये गेम मोड में आ गए हैं। इसके अलावा और भी ज़्यादा अगर आपको स्विच करना है, जैसे ट्रांसपेरेंसी मोड या इस तरह के किसी मोड में जाना है, तो वापस से चार बार आप टैप कर दीजिए तो वो जो है उस मोड से एग्ज़िट हो जाएगा। तो इस तरह से जो है आप अपने टच कंट्रोल्स को यूज़ कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स, एक गेमिंग टेस्ट करके देख लेते हैं कि कैसा हमें जो है साउंड यहाँ पर सुनाई दे रहा है। तो इन ईयरफोन्स को जो है मैं अपने माइक के पास लेके जाता हूँ और फिर आप बताइएगा कि कैसा साउंड जो है यहाँ पर सुनाई दे रहा है। सो फ्रेंड्स, इन earbuds के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि ANC। तो ANC के अंदर जो है आपको 32 डेसिबल्स तक की जो है साउंड रिडक्शन यहाँ पर देखने को मिलती है। तो नॉइस जो है बहुत ज़्यादा कम आपको जो है देखने को मिलेगी और बेस्ट ऑफ द क्लास यहाँ पर जो है देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इन earbuds के battery life की, तो केस के साथ आपको जो है 100 आवर्स का जो है बैटरी बैकअप यहाँ पर देखने को मिल रहा वाला है। साथ में ही फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है। तो 10 मिनट के अंदर अंदर 100 मिनट्स का प्ले टाइम भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। टाइप सी की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा जो डिज़ाइन वगैरह आपको मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया है पर्सनली। ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी है इन डिवाइसेस के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर आपको चार इक्वलाइज़र मोड्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि normal mode, transparency mode, ANC। तो ये सारे जो है आप इजीली यूज़ कर सकते हैं और बेस बूस्टेड मोड भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क करता है। कॉलिंग टेस्ट अभी हम करके देखते हैं, तो जिससे आप और ज़्यादा आइडिया लग जाएगा कि किस तरह की क्वालिटी आपको इन earbuds में जो है देखने को मिलती है। डिज़ाइन भी बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर प्रीमियम दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह का जो है पैनल यहाँ पर ग्लॉसी आपको दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ये लगता है।
लो लेटेंसी मोड जो है बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। हमने गेमिंग टेस्ट भी करके देखा तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। और ब्लूटूथ का जो सपोर्ट है 5.3 वो भी बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। जैसे ही मैंने डिवाइस को ओपन किया तो इजीली जो है वो मेरे फ़ोन के साथ कनेक्ट हो गए थे, तो वहाँ पर भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इसके अलावा I P x five की जो है वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग भी यहाँ पर मिल जाती है, तो स्प्लैश प्रूफ ये जो है डिवाइसेस बन जाती है, तो ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। सो फ्रेंड्स, अब इनका जो है एक बार कॉलिंग टेस्ट करके देखते हैं ANC मोड ऑन करके, और देखते हैं कैसा जो है साउंड क्वालिटी हमें मिल रही है। कॉलिंग के लिए आपको इनको लेना चाहिए या फिर नहीं, तो इस चीज़ को जो है हम टेस्ट करके देखते हैं। तो चलिए चलते हैं कॉलिंग टेस्ट की तरफ।
तो फ्रेंड्स, अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो आ रही है Z40 ultra wireless earbuds से। कैसी साउंड आ रही है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। बैकग्राउंड में सेम वीडियो चल रहा है और कितना साउंड जो है कैप्चर कर रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। ANC मोड अभी ऑन है तो देख सकते हैं, आप जज कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा जो है डिफरेंस देखने को यहाँ पर मिल जाता है, कितना साउंड जो है ये ईयरफोन्स कैप्चर करते हैं।
सो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं अब कंफर्ट की और साउंड क्वालिटी की। तो साउंड क्वालिटी के मामले में जो है boult ने बहुत ही बढ़िया काम किया है, चाहे वो बेस हो चाहे वो लाउडनेस हो, सब चीज़ें जो है बहुत ही अच्छे से बैलेंस की है। अगर आप इन earbuds को फुल वॉल्यूम में भी सुनेंगे तो आवाज़ जो है फटती नहीं है, ये चीज़ मेरे को काफ़ी बढ़िया लगी है इन earbuds की। इसके अलावा कंफर्ट भी जो है बहुत अच्छा है, आराम से जो है कान में फिट हो जाते हैं और गिरने का भी कोई टेंशन नहीं है। स्प्लैश रेजिस्टेंट भी है, I P x five की रेटिंग मिलती है तो उसमें भी कोई टेंशन वाली बात नहीं मिलती है। यहाँ पर जो है बेस क्वालिटी बहुत बढ़िया है, यहाँ पर उसमें कोई भी कमी नहीं है और म्यूज़िक लवर्स के लिए जो है ये बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बहुत ज़्यादा हैवी बेस नहीं है, धमधम के आपको जो है ज़्यादा देर ना सुन पाए ऐसा नहीं है। इसको जो है इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि आप जो है बहुत ज़्यादा देर तक इनको यूज़ भी कर पाएंगे। और battery life जो है अराउंड हंड्रेड आवर्स की क्लेम की गई है, तो वो भी आपको जो है अच्छी सफिशिएंट battery life यहाँ मिल जाती है और साथ में ही फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, अब कंक्लूजन की बात करते हैं कि मुझे ये प्रोडक्ट कैसा लगा है। Boult Z forty ultra wireless earbuds personally मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं ये। अगर मैं बात करूँ सबसे पहले साउंड क्वालिटी की, तो साउंड क्वालिटी में मैं इनको रेट करना चाहूँगा नाइन आउट ऑफ टेन। अगर मैं कॉल क्वालिटी की बात करूँ तो कॉल क्वालिटी में भी मैं इनको रेट करना चाहूँगा nine out of ten. A N C mode जो है इसका बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, बाहर की जितनी भी नॉइस है काफ़ी हद तक उनको जो है कट कर देता है। तो आपके लिए अगर आप कॉलिंग के पर्पज़ से लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इनको ले सकते हैं। बेस क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, तो बेस कंट्रोल, बेस लेवल सब चीज़ें बहुत अच्छे से वर्क कर रही है इसके अंदर। और फुल साउंड करके भी अगर आप इनको सुनेंगे तो आवाज़ जो है फट नहीं रही है, ये चीज़ भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी है। तो इस मामले में boult Z forty ultra पे काफ़ी अच्छा काम किया गया है।
और बात करें अगर हम कंफर्ट लेवल की, तो कंफर्ट के मामले में भी मुझे ये जो earbuds जो है काफ़ी अच्छे लगे हैं। तो यहाँ पर इनको भी मैं आराम से 8 आउट ऑफ 10 देना चाहूँगा। तो ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो आराम से मैं 8.5 आउट ऑफ 10 इसको रेट करना चाहूँगा। डेफिनेटली ये जो है वर्थ बाइंग है इस प्राइस पे। तो प्राइस क्या है इसकी? तो प्राइस रखी गई है वन ट्रिपल नाइन ऑफ़र के अंदर। तो अगर आप अभी लेते हैं तो वन ट्रिपल नाइन में आपको जो है वायर, boult के वायरलेस Z40 ultra जो है मिल जाएंगे। परचेज़ लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से जाकर के आप ज़रूर से परचेज़ कर सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा है, वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स। Boult को ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा, Z40 Ultra को। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।